सन 1964 में डौव एल्गबर्ट ने पहला कम्पूटर माउस बनाया जो कि लकडी का बना था और इनका निदन 5 जुलाई 2013 खो हुआ था इस विग्यानिक के बारे में छोटी सी जानकारी आप सब के लिए सेल फ्रांसिको है उंगलियों के यानि कि उंगलियों के इसारों सन 1964 में डौग एल्गबर्ट नामक विग्यानिक ने पहला लकडी का माउस बनाया था जो कि कम्पूटर पे यूज हुआ करता था 5 जुलाई 2013 को इस साइंटिस्ट का सुवर्गबास हुआ था के बारे में छोटी सी जानकारी आप सब के लिए सेल फ्रांसिको यानि कि उंगलियों के इसारों को पलक जपकतने समझने वाले कम्पूटर माउस के जनक डग एल्गजबर्ट का 88 वर्स की उमर में निदन हो गय माउस इजायत कर कम्पूटर की दुनिया को बदल कर रख देने वाले अमेरीकी इवेंट डगल एल्गजबर्ट का कैलिफोर्निया स्थित अपने गर में निदन हो गया था इनकी मोत गुर्दे की खराबी की वज़े से मंगलवा रात को सोने के दुरान हुई थी और इनका जनम 30 जनवरी 1925 को हुआ था सन 1963 में इन होने स्टैनफोर्ड अनुसासन संस्थान को अपनी शोध प्रियोग साला में कम्पीटर माउस का अविस्कार किया जिसका पेंडेंट उनने साल 1970 में दिया गया एजल वर्ड की सोच उनके वक्त से काफी आगे थी रहाएक ऐसे यूग में काम कर रहे थे जब कम्पीटर पूरे कमरे के वराबर होता था 1960 में इस उपकर्ण को त्यार करने वाले एजल वर्ड ने पहला माउस लकडी का बनाया था इसमें धातु के दो चोटे पईये थे एजल वर्ड माउस में बहुत अधिक पैसा नहीं कमा सके क्योंकि 1987 में जब माउस का पेंटेंट खातम हुआ उस समय तक इसका बहुत अधिक इस्तिमाल नहीं किया जाता था लेमेलेशन M.I.T. पुरुषकार दिया गया और वर्ष 2000 में पर्षनल कम्प्यूटर की बुन्याद त्यार करने वाले नेशनल मेडल फॉर टैक्नलोजी पुरुषकार से समानेत किया गया ओके फ्रेंट्स तो यह थी आज के जो पत्मा में माउस चलता है उसकी जानकारी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लेगे तो प्लीज प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब सब्सक्राइब करगे जिरूर जाना ची थैंक्यू और वाजिंग डिस वीडियो बाइबा नेक्स्ट मिलेंगे कुछ न्यू इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ